हेलो दोस्तो मैं हूँ अमित, स्वागत करता हूँ आप सभी का आपके इस यूटीब चनल नौलेज नोर में दोस्तो मेरे कई सारे वीवर ने एक ही क्वेश्चन किया है कि कुछ लंबी दूरी की ट्रेनों में भी पैंट्री कार की सुविधा क्यों नहीं होती है तो आज के वीडियो में हम इसी के बारे में डिसकस करेंगे और जानेंगे कि रेल्वे कुछ लंबी दूरी की ट्रेनों में पैंट्री कार क्यों नहीं लगाती है दोस्तों जैसा कि आप सभी को पता होगा ट्रेनों में पैंट्री कार यात्रियों की सुविधा के लिए लगाये जाता है जिससे यात्रियों को breakfast, dinner, lunch, time से मिल सके अब इन सब की जरूरत उन्ही ट्रेनों में होगी जो ट्रेने 24 आवर से अधिक समय तक लगातार अपनी जर्नी करती हो दोस्तों कुछ premium ट्रेने जैसे की राजधानी सताबदी को छोड़ कर 24 आवर से कम समय तक चलने वाली ट्रेनों में पैंट्री कार की जरूरत नहीं होगी क्योंकि यात्रियों को इसकी जरूरत नहीं पड़ेगी लेकिन अब सवाल यह है कि कुछ AC ट्रेने भी हैं जो 30 गंटे से अधिक समय तक चलती है फिर भी उसमें पैंट्री कार नहीं होती है इसके कई सारे रीजन है जिसमें पहला है कि AC ट्रेने जिसका सोर्स से डेस्टिनेशन तक कई सारे इस्टॉपेज हो ऐसी ट्रेनों में रेल्वे पैंट्री कार नहीं लगाती है जैसे कि देहरादूं से हावडा के भी चलने वाली दून एक्सप्रेस जो की कंटीनिव 35 आवर तक जर्नी करती है फिर भी इसमें पैंट्री कार नहीं लगा जाता है क्योंकि यह ट्रेन सोर्स से डेस्टिनेशन तक 75 इस्टेशन पर रुखती है जहां से यात्रियों को खाने पीने की चीजें बड़े अराम से मिल सकती है रेल्वे लंबी दुरी की उन्ही ट्रेनों में पैंट्री कार देगी जिसका स्टॉपेज लिमिटेड हो यानि कि वह बहुत कम स्टेशनों पर रुखती हो दूसरा है कि ऐसी ट्रेने जिसमें यात्री लॉंग दिस्टेंस तक ट्रेवल नहीं करते हो भले ही ट्रेन 24 आउर से ज़्यादा दूरी तक ट्रेवल करती हो लेकिन उसमें पैसेंजर 300 से 500 किलो मिटर वाले हो तब ऐसे ट्रेनों में रेलवे पैंट्री कार नहीं लगाती है अगला है कि लंबी दुरी की ऐसी ट्रेने जिसमें 8 से 10 स्लीपर कोच हो और बताये गए सारी क्रेटिरिया को पूरी करे तब ही उसमें पैंट्री कार लगाई जाएगी अगला है कि लंबी दुरी की ऐसी ट्रेने जो सापताहिक हो या सापताह में 2-3 दिन ही चलती हो उसमें भी पैंट्री कार नहीं लगाई जाएगी क्योंकि इसके लिए रेल्वे को अलग से वेंडर निउक करना पड़ता है जिसका टेंडर देना पड़ता है जिसका कोस्ट इंकम से ज़्यादा हो जाता है दोस्तों ये कुछ क्रेटीरिया है जिसे ध्यान में रखकर लंबी दूरी की ट्रेनों में पैंट्री कार लगाई जाती है उमीद करते हैं आपको आपके कोशन का जवाब मिल गया होगा फिर भी कोई डाउट हो तो कॉमेंट करके जरूर पुछेगा वीडियो कैसा लागा कॉमेंट करके जरूर बताइएगा अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजेगा और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर दिजे आज के इस वीडियो में से इतना ही मिलते हैं एक नए वीडियो में थेंक्यू फूर वाचिंग फैंड्स